Hello friends, welcome to my study fit channel. मैं Physical Education की इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज का प्रैक्टिस करा रही हूँ, जिसमें से आज का टॉपिक है दोस्तों Sports training यानी खेल प्रशिक्षण, जिसमें से आपका health related, physical fitness and motor skill related physical fitness के अंतर्गत strength, endurance, flexibility, speed, coordination, body composition, cardio respiratory endurance, इन सभी से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे दोस्तों, जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक से बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है और वेरी टफली क्वेश्चन होता है दोस्तों। इस टॉपिक को यदि आप अच्छे से समझ गए तो आपके लिए कुछ भी नहीं है, अगर नहीं समझे तो सही उत्तर देना हमेशा कठिन रहेगा। तो आप समझने की कोशिश करिए दोस्तों, और वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपको पूरा समझ में आएगा। एक एक क्वेश्चन इसका इंपॉर्टेंट होता है। एंड दोस्तों यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है और भी बिल्कुल फ्री में दोस्तों। कोई भी चैनल इतना फ्री में सभी चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप नहीं बताएगा दोस्तों। एंड दोस्तों हंड्रेड से ज़्यादा ज़्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज क्वेश्चंस पर बनाए गए हैं, उस सब का भी प्रैक्टिस करिए और डेली बेसिस पे जो एमसीक्यूज का मैं प्रैक्टिस करा रही हूँ उसका भी प्रैक्टिस करते रहिए। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों क्वेश्चन है कि वह योग्यता जिसको कि नियमन प्रक्रिया और गामक नियंत्रण के दृढ़ और आदर्श नमूनों के रूप में समझा जाता है तथा जो खिलाड़ी द्वारा सामूहिक गतिविधियों को अच्छे प्रभाव एवं गुण के साथ करने के लिए खिलाड़ी को योग्य बनाता है, तो कौन दोस्तों? खेल की अभ्यास की शिक्षा की समन्वयकता। तो दोस्तों यह आपका इसका सही जवाब होगा समन्वय योग्यता यानी Coordination. जैसे कि दोस्तों समन्वय योग्यता यानी Coordination एबिलिटी जो होता है, यह एजिलिटी यानी फुर्ती चपलता का ही नया नाम, नया व आधुनिक नाम हो गया है एजिलिटी यानी Coordination, यानी अपने हाथ पैर इंद्रियों सभी का एक समन्वय बनाना खेल कूद या गति करते समय। और समन्वयकता जो होता है ये केंद्रीय स्नायु संस्था यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम की क्रिया पर आधारित आधार होकर काम करती है। एंड दोस्तों ये सात प्रकार की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, समन्वय योग्यता को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? तो समन्वय योग्यता यानी कि Coordination एबिलिटी को सात भागों में बांटा गया है। कौन सा दोस्तों? मैं Coordination यानी Sports training की सभी वीडियो बहुत ही डिटेल में बताई हूँ दोस्तों, ऐसा कोई भी नहीं बताया है आपको। तो उन सभी वीडियोज को देख लेंगे तो आपके Sports training से strength, endurance, flexibility, speed, coordination से रिलेटेड सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे।
तो दोस्तों जो Coordination यानी कि समन्वय योग्यता होता है यह सात प्रकार का होता है। इसका ट्रिक मैं बताई थी दोस्तों याद करने का कि A B C D R R O, ठीक है। ए से एडाप्टेशन एबिलिटी जिसे कहते हैं अनुकूलन योग्यता, बी से बैलेंस एबिलिटी या जिसे कहते हैं संतुलन योग्यता, सी से क्यूपलिंग एबिलिटी जिसे कहते हैं युग्मन की योग्यता, डी से डिफ्रेंसिएशन एबिलिटी जिसे कहते हैं पृथक्करण की योग्यता, आर से रिदमिक एबिलिटी जिसे कहते हैं तालमेल की योग्यता, आर से रिएक्शन एबिलिटी जिसे कहते हैं प्रतिक्रिया योग्यता, ओ से ओरिएंटेशन एबिलिटी जिसे कहते हैं निर्धारण योग्यता। इस सात प्रकार में डिवाइड किया गया है Coordination एबिलिटी यानी कि समन्वय योग्यता को। नेक्स्ट है, वह कौन सी योग्यता होती है जो एक क्रिया के क्षेत्र से संबंधित समय और स्थान में शरीर की गतिविधि, गतिविधियों एवं स्थिति में परिवर्तन का निर्धारण करती है। तो दोस्तों जहां समय और स्थान की स्थिति के अनुसार खिलाड़ी स्वयं के साथ सामंजस्य स्थापित करता है, इस केस में दोस्तों आपका रहेगा ओरिएंटेशन एबिलिटी यानी कि निर्धारण योग्यता। यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही है? ओरिएंटेशन एबिलिटी यानी निर्धारण योग्यता, ठीक है। यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली बात है दोस्तों कि समय और स्थान की स्थिति के अनुसार जो सामंजस्य स्थापित करेगा खिलाड़ी वो आपका ओरिएंटेशन एबिलिटी होगा। और एक होता है आपका बदलती हुई परिस्थितियां, जहां बदलती हुई परिस्थितियों की बात करेगा उसमें अनुकूलन स्थापित करने की, तो वहां पे एडाप्टेशन एबिलिटी होगा यानी अनुकूलन योग्यता, और समय और स्थान के शब्द आएगा तो वहां ओरिएंटेशन एबिलिटी होगा, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सी योग्यता होती है जो संकेत के साथ प्रभावी रूप से शीघ्र प्रतिक्रिया करती है? तो कौन सा योग्यता होता है दोस्तों जो संकेत मिलते ही उसके अनुसार, जैसे कि स्प्रिंट दौड़, आप दौड़ रहे हैं सौ मीटर का रेस, आप on your marks set and go करते हैं, तो जो ही गो में बंदूक का आवाज सुनते ही आप रिएक्शन करते हैं यानी उसके प्रति प्रतिक्रिया करते हैं और तुरंत दौड़ना स्टार्ट कर देते हैं। यह क्या है? यह क्या है? प्रतिक्रिया योग्यता यानी कि रिएक्शन एबिलिटी, ठीक है। किसी संकेत पर तुरंत रिएक्ट करना, रिएक्शन एबिलिटी, प्रतिक्रिया योग्यता, ठीक है, प्रतिक्रिया योग्यता यानी कि रिएक्शन एबिलिटी। एंड जैसे कि दोस्तों प्रतिक्रिया योग्यता यानी रिएक्शन एबिलिटी होता क्या है कि वह योग्यता जो किसी संकेत या इशारा पर प्रभावपूर्ण रूप से तीव्र, शीघ्र अतिशीघ्र प्रतिक्रिया कर सके। जैसे सौ दो सौ मीटर का स्टार्ट लेने में गन फायर सुनते ही हलचल होती है और धावक दौड़ शुरू कर देता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सी योग्यता होती है जो स्थिर एवं गतिशील अवस्था में शरीर के भागों का संतुलन बनाए रखती है? तो दोस्तों स्थिर एंड गतिशील यानी स्टैटिक एंड डायनामिक अवस्था में शरीर के भागों का संतुलन बनाने का कार्य कौन करता है दोस्तों? स्टैटिक एंड डायनामिक रूप से तो यह करता है आपका बैलेंस एबिलिटी यानी कि संतुलन योग्यता। ठीक है, कौन करता है? संतुलन योग्यता, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिवर्तित परिस्थितियों के अनुसार गतिविधियों में प्रभावशील परिवर्तन करने की योग्यता किसे कहते हैं? यहाँ पे दोस्तों परिवर्तित परिस्थितियों में और उसकी गतिविधियों के अनुसार प्रभावशील परिवर्तन करने की जो योग्यता होती है उसे हम क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं अनुकूलन योग्यता यानी कि एडॉप्टेशन एबिलिटी। यह क्वेश्चन दोस्तों यूपी टीजीटी में इस बार 2021 में पूछा गया था। दोस्तों एडॉप्टेशन एबिलिटी यानी कि अनुकूलन योग्यता यानी बदलती हुई परिस्थितियों के अनुसार खिलाड़ी की गतिविधियों में प्रभावशाली रूप से परिवर्तन करती है, यानी परिस्थितियों में परिवर्तन अचानक या इच्छा अनुसार हो सकता है जो कि पूर्वानुमानित नहीं हो सकता दोस्तों। तो बदलती हुई परिस्थितियों के अनुसार अपने आप को उसमें अनुकूलन करना की योग्यता जो होता है वह अनुकूलन योग्यता में होता है, यानी कि एडाप्टेशन एबिलिटी। और वही आपका समय और स्थान कर देगा दोस्तों। समय और स्थान की स्थिति के अनुसार खिलाड़ी स्वयं के साथ सामंजस्य करेगा, स्थापित करेगा, तो उसको हम कहेंगे ओरिएंटेशन एबिलिटी यानी कि निर्धारण योग्यता। और बदलती हुई परिस्थिति की बात करेगा और उसमें अनुकूलन करने की, तो वो एडाप्टेशन एबिलिटी यानी कि अनुकूलन योग्यता रहेगा। इन दोनों में आपको डिफरेंस समझना है। नेक्स्ट, वह कौन सी योग्यता है जो कि खेल गतिविधियों को सफलतापूर्वक कार्यान्वित करने हेतु शरीर के विभिन्न भागों की क्रियाओं को अर्थपूर्ण ढंग से संयुक्त करती है? तो दोस्तों यह क्या कर रहा है? कोई भी, कौन सी योग्यता है जो खेल की गतिविधियों को सफलतापूर्वक कार्यान्वित करने के लिए हमारे जो शरीर के सभी भागों के और क्रियाओं के अर्थपूर्ण ढंग से संयुक्त करती है? तो विभिन्न भागों को अर्थपूर्ण ढंग से संयोग संयुक्त करती है यानी कि युग्मन करती है, जोड़ती है, तो उसको हम कहते हैं युग्मन योग्यता। क्या कहते हैं? युग्मन योग्यता। युग्मन योग्यता यानी कि क्यूपलिंग एबिलिटी इंग्लिश में। ठीक है, जैसे कि दोस्तों वह योग्यता जो खेल क्रियाओं को प्रभावपूर्ण ढंग से क्रियान्वित करने के लिए शरीर के विभिन्न अंगों का आपस में तालमेल बनाती है, यानी जैसे फुटबॉल में गेंद को नियंत्रण में लाने के लिए दिमाग, पैर, हाथ को एक साथ समन्वय करना, यही आपका कहलाता है युग्मन, क्यूपलिंग एबिलिटी यानी कि युग्मन योग्यता। नेक्स्ट है वह कौन सी योग्यता है जो कि तालमेल के उच्च स्तर, शारीरिक गतिविधियों की बचत तथा गामक क्रियाओं के परिवर्तन से संबंधित होती है? तो यह कौन सी योग्यता है दोस्तों? यह योग्यता है पृथक्करण की योग्यता। क्या है? पृथक्करण की योग्यता यानी कि डिफरेंशिएशन एबिलिटी है। ठीक है, इसमें क्या होता है दोस्तों, जैसे कि 10 विद्यार्थी या 10 में से एक उच्च स्तर तो होगा, जो सबसे फर्स्ट स्थान पर होगा उसका स्तर निर्धारित किया जाता है। ठीक है, क्या निर्धारित किया जाता है? स्तर निर्धारित किया जाता है, पृथक्करण योग्यता। ठीक है, तो यहाँ पे पृथक्करण योग्यता होगा। पृथक्करण योग्यता में होता है कि वह क्षमता जो एक व्यक्ति या शारीरिक गतिविधियों द्वारा तथा गतिविधियों की अवस्था में अच्छे तालमेल की वजह से एक उच्च शिखर तक पहुंच, पहुंचता है, उसी को हम कहते हैं पृथक्करण की योग्यता। ठीक है, नेक्स्ट है वह कौन सी योग्यता है जो बाह्य गतिविधि के लय को और भार को ग्रहण करने में के पश्चात गामक क्रिया में उत्पन्न किया जाता है? तो उसको क्या कहते हैं दोस्तों? लयात्मक योग्यता। क्या कहते हैं? लयात्मक योग्यता यानी कि रिदमिक एबिलिटी, लयात्मक योग्यता। ठीक है, तो यहाँ पे क्या सही हो जाएगा दोस्तों? लयात्मक योग्यता यानी कि वह गतिविधि साउंड को सुनकर, जैसे कि हम जिम्नास्टिक में, स्केटिंग में करते हैं, म्यूजिक के आधार पर खिलाड़ी अपनी गतिविधि बदलता है, तो इसी को कहते हैं लयात्मक योग्यता यानी कि रिदमिक एबिलिटी। नेक्स्ट है दोस्तों, वह कौन सी क्षमता होती है जिसके कारण, वह कौन सी क्षमता होती है जिसके द्वारा वास्तविक गामक क्रिया द्वारा तकनीक को प्रदर्शित किया जाता है? वह कौन सी गामक क्रिया होती है? तो कौशल होता है, कौशल यानी स्किल। तो वह कौन सी क्षमता होती है जिसके द्वारा वास्तविक गामक क्रिया द्वारा तकनीक को प्रदर्शित किया जाता है? दोस्तों आप जैसे कि कम प्रतियोगिता में है, उस प्रतियोगिता में आप प्रदर्शन करेंगे तो वो किसका परिणाम रहेगा? वो हमारे कौशल या हमारी स्किल जो हम सीखे हैं उसी का परिणाम रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट है किसी गामक कार्य को करने के लिए किस विधि का उपयोग किया जाता है, उसे क्या कहते हैं? तो गामक कार्य को करने के लिए किस विधि का उपयोग किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं दोस्तों? उसको कहते हैं तकनीक। ठीक है, यानी टेक्निक। नेक्स्ट है प्रतियोगिता के दौरान कोई रणनीति बनाना क्या कहलाता है?
तो प्रतियोगिता के दौरान जब प्रति, प्रतियोगिता हो रहा है दोस्तों, उस समय कोई रणनीति बनाना कहलाता है युक्ति। क्या कहलाता है? युक्ति, यानी टैक्टिस। एक होता है टेक्निक, एक होता है टैक्टिस, जो युक्ति होता है, ठीक है। नेक्स्ट है अवधिकालीनता पीरियडाइजेशन के अंतर्गत कितने काल आते हैं? तो अवधिकालीनता के अंतर्गत तीन काल आते हैं दोस्तों, जिसको macro cycle, meso cycle and micro cycle में बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलों में वैज्ञानिक रूप से अवधिकालीनता को कितने प्रकार में बांटा गया है? तो तीन प्रकार में बांटा गया है दोस्तों। कौन कौन से तीन प्रकार में बांटा गया है? इसको तीन प्रकार में बांटा गया है, preparatory period, competition period, transitional period. इसके बारे में मैंने डिटेल में बताया है दोस्तों, अवधिकालीनता यानी पीरियडाइजेशन के बारे में, उस वीडियो को आप जरूर देख लीजिए। जैसा कि इसको तीन भागों में, प्रिपरेटिव पीरियड में क्या होता है, वह समय जहां एथलीट की प्रिपरेशन का मुख्य पार्ट होता है, प्रिपरेशन करा जाता है, ठीक है। ये आपका छः से सात महीने का होता है। एंड दूसरा होता है कंपटीशन पीरियड, जिसमें वह वह समय एथलीट का मेन कंपटीशन होता है, इसमें कंपटीशन कराया जाता है। यह तीन से चार महीने का होता है, दो से तीन महीने का। एंड लास्ट में आता है ट्रांजिशनल पीरियड। यहाँ पे वह समय आता है जहाँ एथलीट को रेस्ट दिया जाता है ताकि वह अगले साल फिर से नए पीरियडाइजेशन को शुरू कर सके, यानी कि इसको ट्रांजिशनल पीरियड को रिकवरी पीरियड भी कहा जाता है, ठीक है। इस बार एक क्वेश्चन आया हुआ था यूपीटीजीटी में, ठीक है। और पूछेगा कि अवधिकालीनता में काल अंतर्गत कितने काल आते हैं, तो तीन काल आते हैं। तीन काल कौन कौन से आते हैं दोस्तों? तीन काल आते हैं आपके मेसो मैक्रो चक्र, मीजो चक्र और माइक्रो चक्र, ठीक है। जो आपका मैक्रो चक्र होता है, जो सबसे बड़ा ट्रेनिंग साइकिल होता है, वह तीन से बारह महीने का होता है, यानी एक साल का। एंड जो मीजो चक्र होता है, जैसे जैसे कि दोस्तों मैक्रो चक्र जो तीन से बारह महीने का होता है, उसको ट्रेनिंग योजना भी बोला जाता है। एंड मीजो चक्र जो दूसरा होता है वह तीन से छह सप्ताह यानी कि डेढ़ महीने का, यानी तीस से पैंतालीस दिन का होता है। इसको मासिक ट्रेनिंग चक्र या अवस्थन चक्र भी बोला जाता है और चरम चक्र भी बोला जाता है, इतना ध्यान रखिएगा। तीसरा होता है सबसे छोटा चक्र माइक्रो चक्र, जिसको सूक्ष्म अवधि या साप्ताहिक योजना ही बोला जाता है। यह सबसे छोटा चक्र होता है, इसका समय तीन से दस दिन यानी एक सप्ताह तक होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सबसे लंबी अवधि का प्रशिक्षण चक्र क्या कहलाता है? तो दोस्तों प्रशिक्षण चक्र यानी ट्रेनिंग साइकिल सबसे लंबी अवधि का होता है मैक्रो साइकिल। कौन होता है? मैक्रो साइकिल, जिसकी अवधि कितनी होती है दोस्तों? तीन से बारह महीना, यानी कि एक साल तक। नेक्स्ट है, सबसे कम अवधि का प्रशिक्षण चक्र क्या कहलाता है? तो सबसे कम अवधि का कौन है दोस्तों? माइक्रो साइकिल। कौन है? माइक्रो साइकिल, जो तीन से दस दिन का होता है, यानी एक सप्ताह का। नेक्स्ट है, तीन से छह सप्ताह तक चलने वाला प्रशिक्षण चक्र क्या कहलाता है? तो यह मीजो चक्र, मेसो चक्र कहलाता है, ठीक है, मेसो साइकिल कहलाता है, जो तीन से छह सप्ताह यानी डेढ़ माह, एक से डेढ़ माह यानी तीस से पैंतालीस दिन का होता है। इसको मासिक ट्रेनिंग चक्र, मासिक चक्र, अवस्थन चक्र, चरम चक्र भी बोला जाता है। नेक्स्ट है, तीन से दस दिन तक चलने वाला प्रशिक्षण चक्र कहलाता है। तो यह माइक्रो साइकिल कहलाता है दोस्तों, जो सबसे छोटा चक्र होता है। इसको सूक्ष्म अवधि या साप्ताहिक साप्ताहिक योजना भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गति एवं ताकत का संयुक्त मिश्रण कहलाता है। तो दोस्तों गति और ताकत दोनों का संयुक्त मिश्रण कहलाता है विस्फोटक क्षमता यानी एक्सप्लोसिव Strength. क्या कहलाता है? विस्फोटक क्षमता यानी कि एक्सप्लोसिव Strength. एक्सप्लोसिव Strength में क्या होता है दोस्तों कि इसमें गति और शक्ति दोनों साथ साथ चलते हैं, दोनों का समन्वय होता है, ठीक है, गति और शक्ति का समन्वय होता है आपका विस्फोटक शक्ति। इसमें जो इंटेंसिटी होती है, तीव्रता सत्तर से अस्सी परसेंट होती है, यानी कि पेशियों की वह क्षमता जो तीव्र गति या उच्च चाल के समय प्रतिरोध को हटाने या उसके विरुद्ध कार्य करती है, उसको कहते हैं विस्फोटक क्षमता। इसमें शक्ति और गति का समन्वय होता है, यानी कि गति एवं ताकत का संयुक्त समन्वय होता है, उसको कहते हैं विस्फोटक क्षमता। जितने भी जंपे हैं दोस्तों, जैसे कि सौ मीटर स्टार्ट, स्प्रिंट रेस का start, box jump, standing broad jump, vertical jump, sergeant jump, plyometric jump प्रमुख है, यानी लॉन्ग जंप, हाई जंप, ये सभी आते हैं आपका एक्सप्लोसिव Strength यानी कि विस्फोटक शक्ति के रूप में। नेक्स्ट है कि तनाव बढ़ने पर मांसपेशी की लंबाई कम होना कहलाता है। तो दोस्तों तनाव होने पर मांसपेशी की लंबाई कम होना कहलाता है कंसेंट्रिक कंट्रक्शन। क्या कहलाता है? कंसेंट्रिक कंट्रक्शन। जैसे कि जो हमारा एक्सरसाइज शक्ति को विकसित करने वाली होती है आइसोटोनिक, आइसोमेट्रिक, आइसोकाइनेटिक। आइसोटोनिक जो होता है, जिसका अर्थ है आइसो मतलब सेम, टोनिक मतलब तनाव, यानी सेम तनाव होना, और मांसपेशी की लंबाई घटती बढ़ती है। और यह आइसोटोनिक दो प्रकार का होता है, कंसेंट्रिक कंट्रक्शन और इसेंट्रिक कंट्रक्शन। कंसेंट्रिक कंट्रक्शन में जैसे आप अपने अग्रभुजा को ऊपर की ओर उठाएंगे यानी फ्लेक्शन करेंगे तो क्या हुआ, उसमें आपका लंबाई कम हो रहा है, और तो ये आपका हुआ कंसेंट्रिक, कंसेंट्रिक कंट्रक्शन। इसी हाथ को आप एक्सटेंशन करेंगे यानी फैला देंगे तो वह हमारा हाथ क्या है, लंबाई बढ़ रहा है मांसपेशियों की, तो यहाँ पे हो जाएगा इसेंट्रिक कंट्रक्शन। तो यहाँ पे क्या पूछा है कि तनाव बढ़ने पर मांसपेशी की लंबाई कम होना क्या कहलाता है, कंसेंट्रिक कंट्रक्शन। नेक्स्ट है, शक्ति सहनशीलता विकसित करने के लिए प्रशिक्षण की सघनता होनी चाहिए। तो प्रशिक्षण की सघनता कितनी होनी चाहिए दोस्तों, यहाँ पे हो जाएगा 40 से 60%। कितना, 40 से 60% होना चाहिए शक्ति सहनशीलता यानी कि Strength Endurance विकसित करने के लिए प्रशिक्षण की जो सघनता होना चाहिए, विस-, अ, तीव्रता होना चाहिए 40 से 60% होना चाहिए। नेक्स्ट है, बारंबारता पद्धति से निम्नलिखित को विकसित किया जाता है। Speed को एबिलिटी, अधिकतम ताकत, एक्सप्लोसिव शक्ति, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे उपरोक्त सभी को विकसित किया जाता है बारंबारता पद्धति से। तो दोस्तों ये था कुछ क्वेश्चंस Sports training के जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आज के लिए इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस है, एक ही वीडियो में बहुत सारा नहीं हो पाएगा, बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। तो हम कोशिश करेंगे कि 30 से 40 क्वेश्चंस हर एक वीडियो में रहे एंड 50 क्वेश्चन भी हो सकता है दोस्तों। एंड दोस्तों आई होप कि आपको ये सभी क्वेश्चंस समझ में आए होंगे और इससे रिलेटेड जो भी डाउट होगा आपका मेरे कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए, मैं उसका डाउट क्लियर जरूर करूंगी दोस्तों। जो आप क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आए होंगे उसको भी आप दोबारा से पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।